हेलो स्टूडेंट्स, आज हम संस्कृत वर्कबुक में पत्रलेखनम चैप्टर पढ़ेंगे। पत्रलेखनम चैप्टर में हमें यहाँ पर कुछ ऑप्शंस दिए गए हैं और उन ऑप्शंस का प्रयोग कर करके ही हमें यहाँ पर फिल इन the blanks के रूप में इस पत्र को पूरा करना है। तो चलिए हम सबसे पहले देखते हैं कि इन ऑप्शंस का क्या अर्थ है हिंदी में और किस चीज़ पर, किस विषय पर यह पत्र लिखा गया है। तो चलिए देखते हैं। लिखा है दिन द्वयस अर्थात दो दिन की, निवेदनम अर्थात निवेदन है, गत रात्र अर्थात पिछली रात्रि से, पीड़िता अर्थात पीड़ित हूँ और विद्यालयम अर्थात विद्यालय। ये किस विषय पर लिखना है कि विद्यालयात अवकाशार्थम, विद्यालय से अवकाश के लिए प्रधानाचार्यम प्रति प्रधानाचार्य को या प्राचार्य को अधोलिखितम पत्रम मंजूषा यानी नीचे दिए गए ऑप्शंस को चुन करके पूरा कीजिए। तो चलिए हम इसको पूरा करने का प्रयास करते हैं और इन ऑप्शंस का प्रयोग भी यहाँ पर करते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं क्या लिखा हुआ है। सेवायाम मान्यः प्रधानाचार्यः श्रीमान प्रधानाचार्य कुलाची हंसराज मॉडल विद्यालय अशोक विहारा दिल्ली महोदया महोदय सविनयम निवेदनम इदम। फर्स्ट में क्या भरेंगे? निवेदनम। सविनयम निवेदनम इदम कि सविनय पूर्वक निवेदन है, अस्ति मतलब है, यत जो गत रात्रौ, सेकंड में भरेंगे गत रात्रौ, अहम ज्वरेण कि मैं ज्वर से पीड़ितः अस्मि पीड़ित हूँ, ज्वर कारणात् बुखार के कारण से अहम विद्यालयम, फोर्थ में भरेंगे विद्यालयम आगंतुम असमर्थः अस्मि विद्यालय आने में असमर्थ हूँ, कृपया माम मुझको दिन द्वयस्य, फिफ्थ नंबर में भरेंगे दिन द्वयस्य दो दिन की अवकाशम प्रदाय अनुग्रहणंतु अवकाश दे करके अनुग्रहित करें। भवदीय शिष्य अनुजा आपका आज्ञाकारी शिष्य अनुज कक्षा सप्तमी आ। ध्यान रखना ये जो दिनांक है आप जब भी इस पत्र को लिखेंगे तो दिनांक आपको ऑटोमेटिक उसी दिन की डाल देना है, इसके लिए कोई ऑप्शन यहाँ पर नहीं दिया गया है। बाकी के पांच ऑप्शंस पांचों फिल इन the blanks के लिए यहाँ पर दिए गए हैं। तो ये हमारा अवकाश के लिए, छुट्टी के लिए पत्र था, प्रार्थना पत्र। चलिए देखते हैं सेकंड नंबर का प्रार्थना पत्र और ये किस लिए हमें यहाँ दिया गया है कि शुल्क दंड क्षमार्थम। शुल्क दंड का मतलब है जो हमें फ़ाइन लगता है या दंड के रूप में पैसों का जो चार्ज लगाया जाता है उसकी क्षमा के लिए प्रधानाचार्य को हमें एक पत्र लिखना है। तो चलिए इस पत्र को देखते हैं। सबसे पहले सेवायाम में स्कूल का नाम लिखा हुआ है, जगह का स्थान का नाम लिखा हुआ है और लिखा है मान्यवरः। ठीक, चलिए अब हम इसमें सबसे पहले इन ऑप्शंस के अर्थ देख लेते हैं।
क्षमयित्वा क्षमा करके, अस्ति मतलब है, अनुपस्थिति वशात मतलब ना आने के कारण, दंडिता दंडित और अपराधा मतलब अपराध। अब इनको हम भरते हैं, यहाँ से देखेंगे कि निवेदनम इदम अस्ति, फर्स्ट में क्या भरेंगे? अस्ति। निवेदनम इदम अस्ति के निवेदन है यत मासिक परीक्षायाम अनुपस्थिति वशात, सेकंड नंबर है अनुपस्थिति मतलब उपस्थित ना होने से, कि यत मासिक परीक्षायाम अनुपस्थिति वशात कि जो महीने की परीक्षाओं में या मासिक परीक्षा में ना पाने के कारण अहम शत रुप्यक दंडेन, मैं सत मतलब सौ, रुपयक मतलब रुपए के, दंडेन अर्थात दंड से, दंडिता थर्ड में भरेंगे दंडिता, दंडित हूँ। एषा मम प्रथमः अपराधा, क्या भरेंगे फोर्थ में प्रथमा, यह मेरा पहला अपराध था। आशा से यत मम शुल्क दंडम, कि मुझे आशा है कि मेरा जो शुल्क दंड है अर्थात पैसों का जो हम मुझे फाइन लगा हुआ है वह क्षमयित्वा, फिफ्थ में भरेंगे क्षमयित्वा, क्षमा करके, भवन्तः माम अनुग्रहीष्यन्ति, आप मुझे अनुग्रहित करेंगे, अपने उसी दिन की डेट डाल देंगे। भवदीय शिष्य अमिता, आपका शिष्य अमित, कक्षा सप्तमी बा। तो ये भी हमारा यहाँ पत्र पूर्ण होता है। चलते हैं थर्ड नंबर पत्र की तरफ और सबसे पहले देखते हैं कि ऑप्शंस के अर्थ क्या हैं। <clears throat> समाप्ता, गंतुम, गंतुम कहलाता है जाने को या जाने के लिए, गमिष्यामि जाऊंगा, अस्ति मतलब है और छात्रा मतलब बहुत सारे छात्र। ठीक, किस पर पत्र लिखना है? भवान छात्रावासे वसति, आप छात्रावास में अर्थात हॉस्टल में रहते हैं। शीत अवकाशे छात्रा, सर, सर्दियों की छुट्टियों में विंटर वेकेशन में छात्र विद्यालयता भ्रमणार्थम गमिष्यन्ति, विद्यालय से घूमने के लिए जाते हैं। तदर्थम पित्रा अनुमतिम, तो उसके लिए पिताजी की अनुमति लेने के लिए एक पत्र लिखना है। तो यहाँ पर दिनांक तो आप डाल देंगे अपने उसकी। ठीक, छात्रावास ये शिमला प्रदेश का लिखा हुआ है। आदरणीय पितृचरणा के आदरणीय पिताजी को चरण स्पर्श, चरण वंदना। अत्र कुशलम अस्ति, फर्स्ट में क्या भरेंगे? अस्ति। अत्र कुशलम अस्ति के यहाँ पर सब कुशल है। मम अर्धवार्षिक परीक्षा, कि मेरी अर्धवार्षिक परीक्षा मतलब हाफ ईयरली एग्जाम, ह्या एव, ह्या का मतलब होता है कल ही, क्या हुआ है? समाप्ता। सेकंड में भरेंगे समाप्ता की कल ही समाप्त हुई है। अस्मिन शीत अवकाशे के इसलिए गर्मियों की छुट्टियों में वयम अर्थात हम सभी छात्राः, जयपुर प्रदेशम, जयपुर प्रदेश को गमिष्यामः जाएंगे। अहमपि तत्र, कि मैं भी वहाँ पर गंतुम इच्छामि, जाने की इच्छा रखता हूँ। तदर्थम भवताम अनुमति अपेक्षणीय, इसलिए आपकी अनुमति की ज़रूरत है, आवश्यकता है। भवताम उत्तरस्य प्रतीक्षायाम, आपके उत्तर की प्रतीक्षा में भवदीय पुत्र अनुरंजना, आपका पुत्र अनुरंजन। ठीक, तो इस प्रकार से पिताजी से परमिशन लेने के लिए ये पत्र लिखा है कि विंटर वेकेशन के उस टूर में या घूमने के लिए जयपुर प्रदेश देखने के लिए जाना चाहते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं फोर्थ नंबर का, और सबसे पहले फोर्थ नंबर के ऑप्शंस देख लेते हैं हम। ऑप्शंस दिए गए हैं, प्रथम स्थानम, पहला स्थान, प्रसन्न प्रसन्न, पत्रेण पत्र से, आशा से, परिणाम अर्थात परिणाम। लेकिन ये पत्र हमें लिखना किस विषय पर है, तो चलिए इसका विषय पहले हम देख लेते हैं कि मित्रम सप्त कक्षायां प्रथम स्थानं प्राप्त्यर्थम, कि मित्र के सातवीं कक्षा में प्रथम स्थान प्राप्त करने पर नीचे वर्धापनम पत्रम अर्थात बधाई का पत्र हमें एक लिखना है। तो डेट तो हम अपने मन से लिख लेंगे। प्रिय मित्र सुधीर, सप्रेम नमो नमः, सादर नमस्कार। अत्र कुशलम तत्रस्तु, के यहाँ तो सब कुशल है, तत्रस्तु वहाँ भी कुशल होगा। अद्य एव भवतः पत्रेण ज्ञाता, यहाँ क्या भरेंगे, पत्रेण, कि अद्य एव आज ही, भवता मतलब आपका, पत्रेण अर्थात पत्र से, ज्ञाता जानकारी मिली, यत भवान सप्तम्याम कक्षायाम, कि जो आपने सातवीं कक्षा में प्रथम स्थानम प्राप्तवान, प्रथम स्थान प्राप्त किया है। यहाँ क्या भरेंगे सेकंड में, प्रथम स्थानम। एतद ज्ञात्वा यह जान करके अहम अति प्रसन्न अभवन, क्या भरेंगे, अति प्रसन्न, अति तो लिखा हुआ है, प्रसन्न, ठीक, प्रसन्न अभवन, बहुत प्रसन्न हुआ। अयम तु भवता, कि यह तो भवता अर्थात आपके, परिश्रमस्य एव, परिश्रम का ही परिणामः अस्ति। फोर्थ में क्या भरेंगे, परिणामः, कि परिश्रम का ही परिणाम है। फिर लिखा है आशा से, ठीक, क्या भरेंगे इसमें, फिफ्थ में आशा से। यत भवान अष्टम्याम कक्षायाम अपि, कि यदि आप आठवीं कक्षा में भी अधिकतर अंकान प्राप्स्यति, कि आठवीं कक्षा में भी अधिक अंक प्राप्त करें, ऐसी मेरी आशा है। गृहे सर्वेभ्यः नमो नमः, घर में सभी को नमस्कार। भवदीय मित्रम कर्णः। इस प्रकार से ये पत्र हमारा पूर्ण होता है। एक बार मैं आपको पुनः बता देता हूँ कि फर्स्ट नंबर में भरना है आपको पत्रेण, सेकंड में भरना है आपको प्रथम स्थानम, थर्ड में भरना है आपको प्रसन्नः, इसके बाद परिणामः और फिर भरना है लास्ट में आशा से। चलिए चलते हैं लास्ट अंतिम पत्र की तरफ।
और अंतिम पत्र यहाँ पर मित्रम भ्रातु विवाह अवसरे, कि मित्र को भाई के विवाह के अवसर पर निमंत्रण निमंत्रणार्थम इनवाइट करने के लिए हमें एक पत्र लिखना है, ठीक। और इस पत्र में कौन कौन से ऑप्शंस दिए हैं, चलिए उनका अर्थ देख लेते हैं। चरणयो अर्थात दोनों चरणों को, उपस्थिति, ज्ञात्वा जान करके या ज्ञात करके, भविष्यति होगा, आगमनस्य, आगमनस्य मतलब आने को, ठीक। चलिए इनको सीधे हम इसमें यूज़ करते हैं, दिनांक अपने मन से फिल कर लेना है। प्रिय मित्र मधुर सप्रेम नमो नमः, प्रेम पूर्वक नमस्कार। अत्र कुशलम तत्रस्तु, यहाँ सब ठीक है, वहाँ भी ठीक होगा। एतद ज्ञात्वा, ज्ञात्वा अर्थात जान करके, भवान अतीव प्रसन्नो भविष्यति, सेकंड में क्या भरेंगे, भविष्यति। भवान आपको अतीव प्रसन्नो भविष्यति, बहुत अधिक खुशी होगी, प्रसन्नता होगी। यत मम ज्येष्ठ भ्रातु के मेरे बड़े भाई का विवाह विवाह अग्रिम मासस्य आगे के महीने की पंचम्याम तिथौ पांचवी तिथि को निश्चितः निश्चित है। भवतः सा परिवारेण के आप परिवार सहित, सह मतलब सहित, उपस्थिति अनिवार्य, थर्ड में भरेंगे उपस्थिति, कि आपकी परिवार सहित उपस्थिति अनिवार्य है, इसलिए भवतः आगमनस्य प्रतीक्षायाम, कि आपके आने की प्रतीक्षा में हूँ। गृहे माता पितृ, घर में माता पिता को, चरणयो मम प्रणामा, उनके चरण स्पर्श कहना, प्रणाम कहना। भवदीय मित्रम नरेंद्र, आपका मित्र नरेंद्र। इस प्रकार से ये पांचों के पांचों पत्र यहाँ होते हैं। धन्यवाद।